दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको bakre ka fefda और कलेजी साफ़ करने का तरीका और काटने का तरीका दोनों ही आज मैं आपको बताऊंगी। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने लिया है दो थान bakre ka fefda और कलेजी। तो सबसे पहले इसे हम पानी से धो लेंगे अच्छी तरीके से। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि जो फेफड़े की नली होती है उसमें एक आंत लगी हुई होती है, जैसे कि आप देख सकते हैं, उसे आपको इस तरीके से खींच के बाहर कर देना है। इसमें बहुत सारी गंदगी होती है, इसे आपको साफ़ करना होगा। उसे मैं आपको साफ़ करने का तरीका इसे भी बताऊंगी कि इसे आप कैसे साफ़ करें। तो सेम तरीके से दूसरी भी हम नली से ये आंत को निकाल के बाहर कर देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, सेम तरीके से मैंने दूसरी भी आंत को निकाल के बाहर कर दिया है। उसके बाद आप क्या करेंगे दोस्तों, जो ये फेफड़ा वाली नली है इसमें हम पानी डालेंगे। पानी डालने से क्या होता है दोस्तों, जो फेफड़े में गंदगी होती है वो सब बाहर हो जाएगी।
दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप नहीं भूलिएगा।
तो मैंने देखिए पानी नली के द्वारा भरा है फेफड़े में, जैसे कि आप देख सकते हैं फेफड़ा अच्छे से फूल गया है। तो अब इसे हम दबाते हुए अच्छे से इसे साफ़ करेंगे और इसे पाइप को छोड़ देंगे तो सारा पानी खुद ही रिटर्न हो जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, फेफड़े में जो सारे भाग होते हैं कलेजी के साथ, वो सारे भाग फेफड़े के साथ हैं। तो मैंने इसे इस तरीके से दबा के इसका सारा पानी दोबारा से रिटर्न कर दिया है। तो आप देखिए दोस्तों, मैंने एक फेफड़े को अच्छे से धो करके कलेजी फेफड़ा तैयार कर लिया है। तो अब इसे हम अलग बर्तन में रख लेंगे और सेम तरीके से दूसरा भी हम धोकर अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो जब तक ये अच्छे साफ़ ना हो दोस्तों तब तक आप इसे धोएं। जब साफ़ हो जाए तो आप इसे अलग बर्तन में रख लें। उसके बाद जो ये मैंने आंत निकाला था दोस्तों, इसे आप क्या करें, एक बढ़नी की जो गोदी होती है उसे आप ले लें। उसके बाद इस तरीके से आप इसे पलट लीजिए। ये देखिए, तो इस तरीके से पकड़ के उसके बाद खींच लीजिए। ये देखिए दोस्तों, गंदगी इसमें बहुत सारी है। सेम तरीके से दूसरा भी करेंगे। ध्यान से देखना दोस्तों किस तरीके से आपको करना है। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से आप पलट लीजिए और डंडी को छोड़ना नहीं। जब आप आगे वाला भाग पकड़ें तब पीछे से आप डंडे निकाल लीजिए, फिर उसके बाद खींच के इसकी गंदगी को आप बाहर कर दें। तो ये देखिए ये अच्छे से साफ़ हो गया है। बाद में इसका जो बगल बगल का दोनों तरफ का भाग है वो हम काट के बाहर कर देंगे। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसे हम पहले कलेजी से फेफड़ा अलग करेंगे। तो देखिए फेफड़ा और कलेजी मैंने दोनों ही अलग कर दिया है। तो अब इसे हम क्या करेंगे, ऐसे जो एक एक भाग है वो सब अलग करते जाएंगे। दोस्तों वैसे तो मैंने फेफड़े के और भी आपके साथ वीडियो शेयर किया है कलेजी फेफड़े का। खास करके दोस्तों बहुत मुझे कमेंट आ रहा था कि इसकी कटिंग की प्रोसेस बताएं। वैसे तो सबको कटिंग आता है दोस्तों, पर वैसे तो मैं नहीं कह सकती कि सबको आता है, पर बहुत लोग को आता है, बहुतों को नहीं पता है कि इसकी कटिंग कैसे करें, साफ़ कैसे करें। तो इसलिए मैंने खास करके उन दोस्तों के लिए बनाया है ये वीडियो जिनको कटिंग करने का तरीका नहीं पता है, साफ़ करने का तरीका नहीं पता है, उनके लिए वीडियो बनाया है। और इसमें मैंने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है एक एक टिप्स। वैसे दोस्तों मैंने आपको बता तो दिया है, लेकिन अगर आपको समझ में कहीं नहीं आया है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, आपके कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगी
कि आपको कौन सा टिप्स अच्छे से समझ में नहीं आया है।
तो आप ज़रूर मतलब कमेंट करना दोस्तों अगर आपको कहीं डाउट है तो। तो दोस्तों आपके ऊपर है कि आप इसे कितना बड़ा काटना चाहते हैं, कितना छोटा कितना बड़ा, वो आप अपना समझ लीजिए। यहाँ मैं इसे छोटा छोटा कट कर रही हूँ, जैसे कि आप देख ही सकते हैं।
तो काटने का तरीका मैंने आपको बता दिया है। दूसरा टिप्स आपको बता देती हूँ, जो बकरे का कलेजा होता है उसमें पित्त लगा हुआ होता है, आपको उसे बहुत ही सावधानी से निकालना है, जैसे कि यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ।
तो ये देखिए आपको इस तरीके से इसे निकालना है और आपको हल्के हाथों से इसे पकड़ लेना है और धीरे-धीरे चाकू के मदद से इस तरह से काट दीजिए तो पित्त बाहर हो जाएगा। अगर दोस्तों आप पित्त नहीं निकालेंगे तो जब मतलब इसे आप बनाएंगे तो सारा स्वाद बिगड़ जाएगा, बिल्कुल स्वाद नहीं आएगा खाने में। तो बिल्कुल आप जैसे मैं इसे की कटिंग कर रही हूँ सेम इसी तरीके से कटिंग करेंगे और आप ध्यान से देख के उसके हर एक अंग को कि कहीं इसमें पित्त तो नहीं है कलेजे में, या अगर है, अगर आपको नहीं भी पता दोस्तों तो जिस दुकान से आप बकरे का कलेजी ला रहे हैं उस दुकान वाले से पूछ लीजिए, भैया इसमें कलेजी में पित्त लगा है या नहीं, तो खुद ही बता देगा। अगर नहीं भी अगर दोस्तों बत-, बताया या आपको नहीं पता, भूल गए पूछना, तो आप वीडियो देख ही रहे हैं, वीडियो में आप देख के पूरी अच्छी तरीके से समझ ही गए होंगे कि कहाँ पे पित्त होता है, आपको कैसे निकालना है, सेम इसी तरीके से निकाल देंगे। तो जब आप इसकी ग्रेवी बनाएंगे, जो भी आप इसका बनाएंगे मतलब मसालेदार ग्रेवी, तो बिल्कुल ये ख़राब नहीं होगा। तो ये सारे बातें हो गई साफ़ करने का। दोस्तों आप सोच रहे होंगे इसे हम बनाएंगे कैसे, तो सही है दोस्तों, मैंने इसमें तो आपको बनाने का तरीका तो बताया ही नहीं है कि इसे आप बनाएंगे कैसे। तो दोस्तों इसका नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर बनाना बताऊंगी कि इसे आप कैसे बनाएं या किस तरीके के बनाएं, किसमें कैसा स्वाद आएगा, वो सब तरीका मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। तो आप नेक्स्ट वीडियो देखना नहीं भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ देखिए मैंने इसे कटिंग कर ली हूँ। अब इसे हम अच्छे से पानी से धो करके साफ़ करेंगे। तो मैंने इसे पहले भी धोया था, पर आप फिर से दोबारा धोएंगे। इसकी जो हम कटिंग किए हैं फिर भी इसमें धूल मिट्टी वगैरह लग ही गया होगा, तो आप इसे दोबारा ज़रूर धो लें, धोना नहीं भूलिएगा। तो ये देखिए दोस्तों जो बचों के डस्ट थे वो भी सब बाहर हो गए दोबारा धोने से। तो ये रहा दोस्तों बकरे का फेफड़ा कलेजी पूरी तरह से धुल के कंप्लीट है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताना नहीं भूलिएगा।